साथियों, कोरोना पैंडेमिक के कारण, आज दुनिया योग की जरुरत को पहले से भी अधिक गंभीरता से महसूस कर रही है। अगर हमारी इम्मिनिटी स्टॉंग हो, तो हमें इस बिमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है। इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए योग की अनेक विद्विद्या है, अनेक प्रकार के आशन है, वो आशन ऐसे हैं जो हमारे शरीर की स्ट्रेंद को बढ़ाते हैं, हमारे मेटाबोलिजम उसको शक्तिशाली करते हैं, लेकिन कोवीड-19 वाइरस खासतोर पर हमारे स्वसंतंत्र यानि की रेस्पिरेटरी सिस्टिम पर अटेक करता है। हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को स्टौन करने में, जिससे सबसे ज़्यादा मदद मिलती है, वो है प्रानायम। प्रानायम याने एक प्रकार से ब्रिथिंग एक्सरसाइज है। सामान्य तोर पर अनुलोम, बिलोम, प्रानायम ये एक प्रकार से पपुलर भी है, आप भी जानते हैं, और लोग भी जानते हैं, करके भी दिखाते हैं, ये प्रभावी भी है। लेकिन प्रानायम के अनेक प्रकार है। इसमें अगर आप प्रानायम को जानने वालों से मिलोगे तो बताएंगे। शितली हैं, कपालभाती हैं, ब्रामरी है, भस्त्रिका है। बहुत हैं, अन्गिनत हैं, अब तो नहीने जूडते भी चले जा रहे हैं। योग की ये सभी विधाएं, ये तकनीक हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टीम और इम्यून सिस्टीम दोनों को मजबूत करने में बहुत मदद करती हैं। इसलिए आप से मेरा विशे साग्रा है। आप आसन करते हों, एक्सेसाइज करते हों, जो भी करते हों जुरूर करें। लेकिन आप प्राणायम को अपने डेली अभ्यास में जरूर शामिल करें। और अनुलोम बिलोम के साथ ही अने जो प्राणायम की टकनीक्स हैं। उससे भी सीखिए, उसको सिद्ध कीजिए। योग की इन पध्धत्यों का लाब बड़ी संख्या में, आज पूरी दुनिया में, ये कॉरोना वाइरस से ग्रसी जो लोग हैं, वो पेसंट उसका लाब ले भी रहे हैं। योग की ताकत से उने इस बिमारी को हराने में मदद मिल रही है। योग योग